सामने आपके ये खुला हुआ पेज, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस और B A pol science English और B com honours third year. तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको रिजल्ट आपका मिलेगा तीनों ईयर्स का। अब क्या है, अब जो इंपॉर्टेंट बात जानने की वो देखने की रिजल्ट किसका आया है। तो रिजल्ट ये अभी सिर्फ फर्स्ट फेज का आया है। मैंने आपको पहले वाले वीडियो में बताया था कि फर्स्ट फेज की कॉपी चेक हो चुकी है, सेकंड फेज की कॉपी में प्रॉब्लम आ रही है। आपने उस वीडियो को काफ़ी शेयर किया था तो उसका इफेक्ट आया कि फर्स्ट फेज का रिजल्ट निकाल दिया गया। ठीक है, हमारी बात को मान के फर्स्ट फेज का रिजल्ट निकाल दिया गया है। तो आप उसको चेक कर सकते हैं वेबसाइट पे जाके। अगर आपके रिजल्ट के आगे आर ए या एबसेंट लिखा हुआ आ रहा है तो सिंपल सी बात है कुछ प्रॉब्लम हो गई है और आपकी जो आंसर शीट है वो अपलोड वहाँ पर नहीं हो पा रही। तो आपको वही सेम आंसर शीट जो आपने पहले सबमिट की थी सितंबर अक्टूबर वाले टाइम पे, वही आपको दोबारा से सबमिट करनी है और वो आपको इन ईमेल आईडी पे भेज देनी है। ये है B A honours pol science के लिए, ये है बी ए ऑनर्स इंग्लिश के लिए और नीचे वाला है बी कॉम ऑनर्स के लिए। ठीक है, ये आपको ध्यान देना है नीचे वाला कि आपको अगर आर ए लिखा हुआ यानी कि रिजल्ट अवेटेड लिखा हुआ आ रहा है या एबसेंट लिखा हुआ आ रहा है तो आपको अपनी पुरानी वाली मार्कशीट इन्हीं एड्रेसेस पर जो दे रखी है इस पर आपको ईमेल कर देनी है। अब आप बोलेंगे कि आपने सेकंड फेज की आंसर शीट सबमिट की है तब क्या करें। अगर आपने सेकंड फेज में आंसर शीट सबमिट की तो मैंने बताया थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, अभी कॉपी चेक नहीं हो पाई है आपकी, यू हैव टू वेट है ना for result, it will be declare shortly. पंद्रह दिन बीस दिन एक महीना लग सकता है इसके अंदर। तो अभी सेकंड फेज वालों को अभी वेट करना है। ठीक है, उनका आर ए एबसेंट शो कर रहा होगा तो क्या करना है, उनको भी वेट करना है क्योंकि उनकी अभी आंसर शीट चेक नहीं हुई है। ठीक है, तो सेकंड वाले घबराए नहीं, उनको वेट करना है। रिजल्ट का अगर नहीं आया तो उनको कुछ नहीं करना, सिर्फ फर्स्ट ईयर वालों को, दो फर्स्ट फेज वालों को दोबारा कॉपी सेंड करनी है। और अगर आपकी ई आर आ गई बाई चांस, बैड लग है आपका, तो आपको नेक्स्ट ईयर जब एग्जाम होंगे तो आपको रिपीट करना होगा ये। ठीक है, तो क्लियर है आपको। फर्स्ट फेज पे आपने आंसर शीट सबमिट की है, रिजल्ट नहीं आ रहा तो क्या करना है आपको, दोबारा से ईमेल करना है, जो मैंने आईडी बताया आपको, दोबारा दिखाता हूँ आपको एक बार फिर से। और साथ में सेकंड फेज में आपने एग्जाम दिया, रिजल्ट नहीं आ रहा तो आपको कुछ नहीं करना, वेट करना है रिजल्ट के आने का। और ई आर है तो आपको क्या करना है, उसके अंदर ई आर वाले केस में आपको दोबारा से अपीयर होना है अपने एग्जाम में। ठीक है, तो जो मैं बात आपसे कर रहा था कि जो उसका रिजल्ट अवेटेड आया है उसके लिए एक अलग से नोटिस भी आया हुआ है आपका ये वाला। ठीक है, ये आपका नोटिस अलग से आया हुआ है। तो ये आपको बता रहा है कि students belonging to B A English, B A honours political science and B com whose result is awaited or absent, they have to mail their exam sheets to the following IDs. जो आईडी आपको मैं पहले बताए थे नीचे दे रखे हैं, फिर से ये दे रखे हैं आपको। ठीक है, तो यहाँ पर आपको ईमेल कर देना है, ये नोटिस कल का है तो ये यहाँ पर गिवन डेट है। ठीक है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपको और इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी एग्जाम के related. Thank you very much.